नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, करवा चौथ का पर्व आने ही वाला है। इस पवित्र त्योहार करवा चौथ पर शादीशुदा महिलाएँ अपने पति के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं। दोस्तों, करवा चौथ का व्रत न केवल पति की लंबी उम्र के लिए किया जाता है, बल्कि करवा चौथ का त्योहार प्रेम का प्रतीक भी माना जाता है। करवा चौथ का त्योहार मनाने के लिए महिलाएँ बहुत पहले से ही तैयारी करना शुरू कर देती हैं। करवा चौथ का व्रत बहुत ही लगन और समझदारी से रखना चाहिए। दोस्तों, इस दौरान महिलाओं की एक गलती पूरे व्रत को भंग कर सकती है। शास्त्रों में इस बात का पूरा प्रावधान है कि व्रत के टूटने पर पति पत्नी के रिश्ते में ग्रहण लग सकता है, यहाँ तक कि पति की मौत भी हो सकती है। ऐसे में कुछ महिलाएँ ऐसी भी होती हैं जिन्हें करवा चौथ का व्रत नहीं रखना चाहिए। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वीडियो के माध्यम से कि वे कौन सी महिलाएँ हैं जिन्हें भूल कर भी करवा चौथ का व्रत नहीं रखना चाहिए। माता लक्ष्मी हो जाती हैं क्रोधित, यहाँ तक कि घर में आने लगती है गरीबी और पति पर टूट पड़ता है मुसीबतों का पहाड़। तो आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, नंबर वन, पति से दूरियाँ। पति पत्नी के मध्य अगर काफी समय से लड़ाई झगड़े हो रहे हों और बात तलाक तक पहुँच गई हो तो ऐसे समय में आप करवा चौथ का व्रत ना रखें। लंबे समय से पति से दूरियाँ और आपस में नफरत पैदा होना करवा चौथ का व्रत रखने पर आपको पाप का भागीदार तो बनाता ही है, साथ ही आपके द्वारा किया गया व्रत भी खंडित हो जाता है। इसलिए पहले अपने आपसी झगड़े और मतभेदों को सुधारें और उसके बाद फिर करवा चौथ के व्रत का पालन करें, क्योंकि करवा चौथ का पर्व नफरत का नहीं, प्रेम और सौंदर्य का समर्पण का पर्व है। दोस्तों, नंबर टू, मन में गलत भावना। करवा चौथ का व्रत ऐसे जोड़े कभी ना रखें। अगर आपके मन में अपने प्रेमी का ख्याल ना कर किसी गैर मर्द अथवा किसी गैर औरत का ख्याल आता है तो यह आपके चरित्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। असल में ऐसे लोग पाप के भागीदार हैं। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि एक अच्छा जीवन साथी वही होता है जिसका मन इन बातों से पवित्र हो और अपने प्रेमी से ही बा प्यार करे। हमेशा इस बात का ध्यान रहे कि सच्चे प्रेमी जोड़े स्वर्ग में मिलते हैं और हमेशा हर जन्म में साथ रहते हैं और यही विधि का विधान भी है। दोस्तों, नंबर थ्री, गर्भवती महिलाएँ। करवा चौथ के व्रत का पालन करना गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही मुश्किल भरा समय होता है। इस समय गर्भवती महिला को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। शास्त्रों में ऐसा बिल्कुल भी नहीं लिखा है कि कोई भी गर्भवती महिला करवा चौथ का व्रत नहीं रख सकती, लेकिन अगर आपके अंदर कमजोरी ज़्यादा है और आप इस व्रत का पालन ऐसे समय में नहीं कर सकती हैं तो आप करवा चौथ का व्रत ना रखें, क्योंकि ऐसे समय में व्रत रखना असुरक्षित हो सकता है। इसलिए व्रत रखने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि आपके बच्चे को कुछ भी हो सकता है। दोस्तों, नंबर फोर, सात फेरे। शास्त्रों में बिल्कुल साफ साफ बताया गया है कि नई कई नियम ऐसे हैं जहां पति पत्नी का शामिल होना आवश्यक होता है, जो कि सात फेरे लिए बगैर कुछ काम हो ही नहीं सकता। उसमें करवा चौथ का त्यौहार मुख्य रूप से शामिल है। आपको बता दें कि दो पति पत्नी सात फेरे लिए बगैर एक साथ नहीं रह सकते। दोस्तों, शास्त्रों की दृष्टि में इसे अशुभ माना जाता है। ऐसे रिश्ते करवा चौथ का व्रत रखने में बिल्कुल भी सक्षम नहीं होते हैं, बल्कि ऐसे रिश्ते अशुभ होने के साथ ही कलंकित भी माने जाते हैं। वहीं अगर कुंवारी लड़कियां करवा चौथ का व्रत रखती हैं तो शादी से पहले अतरंग संबंध ना बनाएं तो करवा चौथ का व्रत रखा जा सकता है। दोस्तों, मान्यता है कि सबसे पहले करवा चौथ का व्रत शक्ति स्वरूपा माता पार्वती ने भोलेनाथ के लिए रखा था। इसी करवा चौथ के व्रत से उन्हें अखंड सौभाग्य की प्राप्ति हुई थी। तो दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आने पर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye. Thanks for watching my video.